नौवल साडी शौप दा अगला पार्ट शेर दे असमानों ते बद्दल दिखाई दित्ते ते चाड़ हो गया ठंडी हवा वगण लगी ते लोग तो पुदी वडीक करन लगे दुपैर तक मी पैणा शुरू हो गया इस सालमरे सर्विच सर्दियां दी ठंड पहलें बहुत जयादा सी मी पैणना लोग कमबन लगपे ते आपो अपने गुलू बंदा शौलां ते उन दियां जुराबां छोर वी लिप्ट गए एस ठंड च लोकां दे जोड दर्द करन लगे बुन पाट गये तढ़ियां ठार गया उनानू ठंड लगई नकवैन लगई ते अखांचो पाणी वगण लगगा कुत्ते अपनियां पूच्छा अपनियां लतांच देके निगियां ते खुशक थावां लबबन लगई हवा होर तेज ते ठंडी हो गई जिस नल हलकी हलकी होरे बारिश इस तरां डिगण लगी जिमें हवा विच निरित कर रहे होगे हवा कारण बरसाद दियां कणियां लोकां दे चेरियां सरीरां ते मारता दियां कंदां दे वज़दियां जदके आम बरसाद सिद्धी तर्थी ते डिगदी है दुकान दे अंदर सब जणे काम ब्रे सं, ते सारे जणे चाड़ वाळे इस सयालू दिन दी, उदास सी नू मैसूस कर रे सं, पर राम चंद कुछ नी सी मैसूस कर रेया, जिन्नी मर्जी बेयरामी होवे, उकदेवी ठांड से लेचिक कड़ते खड़े पानी दी परवानी सी क जो तो बच्चा होनदा सी उदों तो ये बरसात चो उनू बहुत अनांद मिलदा सी, उनू ये अनांद होन भी मिलदा सी, बरसात सदा ही उनू चंगी लगदे सी, पामे किसे स्यालू दिन दी उदास मही रिमचे मीक्यों न होवे, हरी उननी देर तक शिकायत करदा रहा ते ठ सारे जने ही उदासी ना मैसूस करन लग पाई, कैन लगा इस ठांड नालता मेरा सारा स्रीर दुखन लग पे, ये स्टनाल मेरी स्रीर दे सारे जोड़े ने अकड़ गई है, कि मैं होन तो ये बुद्धा मैसूस करन लग पे, कोई वी अंग हेल नहीं रिया, गोकल ने उनू जोड़ानू बिल्कुल ही ना हेलोना है, तो ओदो तके नानू नहीं हलोना जात तक मजबूरी ना होगे, ते जे तू अपने अंग हलाई हुन दे, तो होन तक तू अपने कोड़ पे, साटन दे नवे बंडल नू टका के रखवी दे ना सी, हरी ने सुस्ती नाला कड़ पर दे हो एक क्या, की है गोकल भाईया, सारे जने सदा मेरी मगर क्यो पहे रहन दे हो, मेरा ता एक ह्याल है कि पिछले एक साल तो मैं जी तोड मेनत करदा आ रहे हैं, गोकल फेर क्यान लगा, हरी अजी बहुत सारा काम करना बाकी रहन दे, अपने जोड़ा मारे पोल जा, ते ना ही मेनू अपनियां दर्दा मारे दास, ठीक है, तुरंत इसाटन वाला बंडल ठीक करके राक, हरी इस तरहां खड़ा हुया, जमें बहुत वड़ी कुर्बानी कर रहे होगे, पर नाडी रता ठक्या जया भी होगे, गोकल ने पहला मांगी सक्ती वाला वतीरा तारी रख जिस तरीके नल उएक दूजेवल चाक रहे सन, उन्हों देखके लग रहे सी के दो में किसे गलते स्यामत नहीं हो रहे, सिर्फ रामचांदी सी, जिदा मूड खराब नहीं सी, उन्हें सुपन में यक्खा नल खिड की विच्चों बार लेतों दुवले संसार नू देख्या हवाच लहरा रही, बारिश ते तुप क्या कारन, सारी आकार ते बिम्ब बड़े खुबसूरत तरीके नल हेल रहे सन, उन्हों कोई नमा माल कड रहे सी, तो अपने आप विची गा रहे सी, आज चल के तुझे मैं लेके चलूं, एक ऐसे गगन के तले, जहां गम भी नहो, आन्सू भी नहो, बस प्यार ही प्यार पले, एक ऐसे गगन के तले, खिड़की दे शीशे दे बार मीं दीयां कुछ बुंदा लट करेंगा सन, इस शीशे नू चंब्डियां होयां सन, कदे कदे हिल दियां सन, ते मोतियां मं चंख दियां सन, राम चां दोना नू देखके म उसकुराया, नाल दी नालो साडियान उते लाउन ते खुलन दा काम भी करदा रेया, ते उना दियां कीमता भी चक करदा रेया, वो बार बार उही गाणां गौंदा जा रेया सी, खुश से, ए सोच दे हुए, उदे मूच कुड़तन पार गई, के इस दुकान वेच ता कोई जना शांती नल गावी नी सकदा, उन्हें देख्या के पीम सैन सेट महाजन उपर वलनू आ रेया सी, अज कल उपर काटियां दहुंदा सी, वो दा पार काफी ज्यादा सी, जिस करके उसले ये कमजोर जें या पाडियां चड़ना लगातार मुश्किल हो रेया सी, सब जने एकदम चौक्स हो गए, चंदर ने सेरुपर चुक्या, रामचंद ने गुण गुणोना बंदगार देता, हालांके गाणाओ दे मन विच अजेवी चलदा जा रहेया सी, हरी ने गुलाबी साटन दिया वक वक साडियान वलग लग करना शुरू कर देता, ते गोकुल ने अ महाजन दी अखांचे चम काली, कदो, उन्हें अपने हत्थानू आपस्च रगड़ दे होई पुछया, दोहां जणेयानू आपस्च गल्लां कर दे होई देखके रामचंद ने सुते सिद्धी अपनी या उंगलांदी पटाक्के वे जाए, महाजन ने उस वल मू मोड़ेय ते उस वल तिखी नजर सुटी, रामचंद ने पटाके वे जाणे बंदगार देते, उदा चेरा लाल हो गया ते उ तुरंत फिर कम करन लगा, महाजन ने अपना मू फिर पीम सैन सेट वल मोड़ेया, उनो दे चेरे ते मुस्कुराट आ गई सी, पीम सैन ने जवाब देता जन्वरीच, सही तरीक एक दो दिनाच मित ले जाएगी, महाजन ने सेरह लाया ते फिर बुलन अपके सोचन लगा, पीम सैन ने कहा, कुदरती है के दुकान ते नहीं आउनगी, उबड़े वड़े लोग खान, इसलिए स्टॉक होना दे कार पेज दे, बेहतरीन माल पे जी महाजन, वो रुक्या, वो रता कुछ चिंतित दिखाई दे रहा सी, रामचांद ने अपना काम करते होई उस वल देख्या, उन्हों अजीब जीया लाग रहा सी, पीम सैन सेट कदे वी इनना गंबीर नई सी हुन्दा, सेट ने कहना अंजारी रख्या, उन्हानु हर रोज जित्तियों केंड, ते जेडियां वी केंड साडियां पे जणियां शुरू कर देना, उन्हानु सब तो वधिया लेंगे चोलियां भी पेज देन, उन्हानु खास करके औरतानु खोश रखना, तेनु पताय उन्हादी एक चोटी ती वी है, शायद दो सालां बाद, जा गलबात कर दे रहे, ते फिर गंबीर ते चिंतत दिखाई दिन दे हुई, एकठाई बार चले गए, छेती हरी ने आके दसिया के दो में जणे हेठा भी नहीं सान, वो कुछ देर ले दुकान दे बार चले गए सान, सब जणे राहत मैसूस कर रहे सान, गोकल खास तो औरते स सखा मैसूस कर रहे सी, उन्हें रामचंद नो कहा, मैं अज खाना लेआना पूल गया, मेरे कोल ता इनने पैसे भी नहीं कि मैं किसे दुकान ते तो जब बार हुखा सका, मैं ता स्वेर्दा ही सोच रहे सी कि महाजन बार जावे, उन्हें कार जाके खाना खा सका, वो काली नल अपने कारवाले रवाना हो गया जान्दा हुया क्याई गया कि वद्धे कंटेज परता है गा पर पूरा एक कंटा बेस्टन दे बाद भी गोकुल वापस नहीं सि परते हैं गोकुल इस तरह नहीं सि करदा हुंदा क्योंको निमा दि सकती नल पालना करदा सी ओं हर रोज ह समय सिर कमते होंदा सी दपैर दा खाना पोल जान वर गिया चंचेत गाली उनुं महाजन दी ताना शाइद तोड़न ले उक्सा सक दी सी वह आखरकार दो कु कंटे बाद लंगड़ोंदा होया आया हरी पच्छन लगा की होया तुसी लेट हो गए कि ते लड़ाई ता नहीं हो क्यों की हो गया रामचंद नहीं पुछिया वो सोच रहा सी कि ते लचमी दा फेड़ता दिमाग नहीं फिर गया तो उन्हें कि ते गोकल ने कुटता नहीं देता कैन लगा इदर नुआ दे हुए मेरे साइकल ची के रेड़ी आवज जी जान तो अड़ा साइकल था नहीं कि ते रेड़ी ची जावज जा हरी ने खुश मिजास टांग नल किया जो तो गोकल ने उस वल गुसे नल चा किया तो उन्हें नाली ये किया हो सकदा है उहीं सोचदा होए शायद मेरा पैर दर्द हो रहा है गोकल ने हाई किती ते नाली अपना सुज्य होया पैर देखौन ल जिनी दिर तो अड़ पैर ठीक नहीं हो जांदा असी इंकाम कर दे रहांगे गोकल ने टकोर लगांदे होए किया ठीक है सेच जी तो अड़िवर गा मालक मैंनो किते मिलेगा जिड़ा मैंनो अराम करन ली कही हरी ने फस फस आके क्या अजकल किसे दी मदद करन दी कोशिश क करो ताँ भी शीशे दा दर्वाजा खुल ले आते महाजना चंचेत बिना किसे चेतावनी दे अंदर दाकलो गे जिवें कि वह अकसर ही करिया करदा सी हरी अकसर कहा करदा सी कि बहुत अजीब घल है कि महाजन दे पोड़ियां चड़न समय कोई अवाज क्यों नहीं हो दी ग गोकल दे चेरे ते दर्ददा पर बाव देखिया ते नारी सुझया होया पैर जड़ा उन्हीं हाले भी उसे तरह रखिया यासी उन्हें थे की वाप पर गया कुछ नहीं बहुजी बस थोड़ी जी साटला गई गोकल ने शिरमिंदगी नल किया कि महाजन ने शक्की नजर माल देखते पुछिया गोकल ने अपना सेर चुका लिया कि में गोकल तो एक साधे जैस वाल दा जवाब भी नहीं दे सकता इमानदारी दिखांदे हुए गोकल ने अपने जुरम दा इकबाल कर लिया महाजनों थे खड़ाई गोकल ने कुछ चेर लिए जिम्मेवारी बार पाशन दिन दा रहे है फिर उन्हें पुछे अधा मतलब है कि साइकल नहीं चिला सकेंगा क्यों गोकल ने कोई जवाब ना देता है फिर कल नुमें माल देके रवेंदर कपूर देकार की नुपे जा महाजन ने तीमी अवास चिक्या उन्हे पहला अनमन ने नाल राम चंद बेखे आते फिर चंदरवल हरी बुलिया बाओ जी मैं जा सकता महाजन पहले ही परेशान सी उन्हें अपना गुसा हरी ते चाड़े हां तू तो जाई सकता है तू तो इन्ना स्याना जनार है कि मैं लखा रुपयां दियां साड़ियां खुशी-खुशी तेरे हवाले कर दे हां तू जा सकता है नाड़े तू ता गोकल दा साइकल तोड़ेंगा नाड़ अपनी तौन भी तोड़ लेंगा रस्तेच किसे स्कूल जान दे बच्चे वां खड़के कुलफी खान लगेंगा ती अवारा गुवां लखा रुपय दियां साड़ियां चे था जान गियां हर जंदा चेरा लाल हो गया ती हरी ने तुरंती निमरता नल किया बाउजी मैं तोड़ी शाम दी चा क्या के होना तो तेजी नल बार चला गया महाजन जान दे होई हरी दी पिठवल देखता रहा फिर उन्हें अपने सुबादे उल्ट शांती नल किया मेरा काम भी नाशुक् फिर उन्हें रामचंद वल देख्या जड़ा के हरीदियां हरकतां कारण लाल होया प्यासी रामचंद कल गोकुल दा साइकल लेलमी ती कोई चंगाज या माल रवेंदर कपूर देकार लाजाएं रामचंद हैरान रह गया कि ये कमोने करना सी रामचंद ने उन्हों एड़ ती वड़ा मेला मरगा मकान है जिदे अंदर नरम नरम गलीचे हन एर कंडिशन कमरी हन ते चार कारा ते उन्हों उथे जाना पाएगा परेशानी नलो दा पेट कुल बलॉण लगा महाजर ने अपनी गाल जारी रखी गोकुल माल दी चोन करन वेच एस दी मदद करें सिल्क दा जड़ा नमा माल आया उदे विच्चों भी कुछ साड़ियां कट लें कुछ सिल्क दे लेंगे भी पेज दें ओवी पेज दें जिदे के नारे आते चांदी दे कुंगरू लगे हुए है पेजन तो पहला सारा माल मैनो दिखा लें पर राम चंदनों कुछ भी सु पूरां दे कारविच लेके जाएगा हुण वाडी लाडी ते परवार्दियां होर और ता कई कंटे लाके उना चु कुछ साड़ियां ही चुनन गिया उस तो बाद होर दे मंग केती जाएगी हुण वाडी लाडी जिद्दां करेगी फिर हो किसे नकिसे साड़ि बारे अप दूर दे कर जाना तो गई। कई सालां तो हर मेने हर हफ्ते ऐसे दुकान ची तड़या आ रहा से सिर्फ एतवारा नूई दुकान तो मुक्त होंदा से या फिरो उना दिना दौरान मुक्त होया सी जदो पिछले सालों दे गिट्टे नू मचको उड़ा गई सी खुनों नू जो बार दा काम करें तो पच साइकल चलावें एदरो दरकुमें ते खबरे पुराणियां के ताबांख रिदन ले समावी कट सकें खबरे ओनांद जूस शौप तो मुसमी दा जूस भी पी सकें महाजन उस वलनू होया रामचंद इस गलवलते आन दखीं कि उथे जान तो पहला चंगे कपड़े पाएं वो बड़े लोगान असी नीचाओंदे के साधी दुकान दा करंदा चित्धडे पाके उत्थे जाएं चंगे कपड़े पाईं ते नहाके भी जाएं रामचंद ने एकदाम अपने पैरांदी उंगला मरोड लें गया उचाओंदा सी कि उदे कपड़े पाके जाएगा ते नाली मौज में लवी करेगा रामचंदा ते अंसारा देने किसी होरपा से रहा थे और महाजन ते गुसावी आया किसे गाक ने हलके पीडे रंग दी जड़ी सूती साड़ी दा ओडर देता सी ओ तो किते रखी गई सी उन्हें गलीचियां ते बच्छाईयां के यां चिट्टियां चादरां चो एककते पाणी डूप भी डोल देता महाजन ने उदी बेस्ती किती दे किया कि हरी जन नहीं निकमा है हरी ये गल सुनके हस दा रहा थे पर रामचंद ने मैसूस किता कि उन बर साद दा कोई मजा नहीं सी रह गया उच्व अंदा सी वाज दी चुट्टी कारलां दा जे उने चुट्टी किती हुन दी तो अपने कमरेच खिड़की दे कोल बैटके चादा कप पीन दा थे हलकी हलकी बारश नू हेठां वेडे विचले अमरूद दे द्रख्त नलट खेलियां कर दे देख दा शाम नोंने सिर्दर्द बहाना कीता ते जल्दी तुर गया कपड़े अंदी एक लागली दुकान तो उने अपने आप लेई काले रंग दी पतलों ते चुस्त चिटी का मेज खिरी दी उन्हों लगा जवे लोड तो वाद खर चीला हो गया है उन्हें दो सालां तो कोई नवां कपड़ा नहीं सी ख अच्छा चित्धडे उमहाजनू दिखाद आएगा फेरोंने लाइप वाय सा बनदी टिक्की खरीदी ते नवियां जुरब्बावी आखरकारो सबजियां दी एक रेडी कुल रुखेया ते एक निम्भू मंगया सिर्फ एक रेडी वाडे ने हैरानी नाल पूछिया राम चांद ने सकती नाल जवाब देता हां सिल्फिक रेडी वाडे ने अपड़ियां चुरडियां वड़े चेरे ती ही कारत दी पावना लियांदी हुए उन्हों एक निम्भू दे देता राम चंद ने उन्हों त्यान नाल जेब चुपाया उदे पैसे दे मकान मालक दी पतन सुधा अक्सरी सरीता ते ग्रैशोबा पड़ेया कर दी सी राम चंद कदे कदे उदे बड़े पुत्तर मनोज नूं कया के पुराने रसाले मंगवालेया कर दा सी उन्हों चेती आया के ना विच्चोईं किसे ग्रैशोबा च लिख्या वाया सी के निम्भू दे रगडन ना चमडी चो बदभू खतम हो जान दिये उन्हें इसे दी वर्तों करन दा फैसला केता सी अपने खरीदे होए समान दा लफाफा कच्छ दे के नाई दी दुकान चे गया हजामत बनाउन बैठ गया नाई ने उन्हों देखके कई तरह दे बहाने कीते ते वी क्या क्यों ता आखर कर नाई मान गया रामचंद ने वदिया हजामत बनवाई फिर कार चला गया जदो रात नूँ सौन लगा ते अगले दिन बारे उस अंदर बहुत उत्सुकता सी दसंबर दा मीना सी साल खतम होन वाला सी फिर भी कल नूँ उस खातर साल दा ये पहला दिन होएगा जिस भी मैसूस है ये दा कारने सी के वाल का टौन तो बाद उन्हात्ता नहीं सी जिस करके छोटे-छोटे वालों दी चंबडी नू चिंबडे होए सन स्वेरे उधी जाग खुली तो आद सुत्ताई विस्तरे चूठे उन्हों चेते आया कि आजोने की करने आजदा देन उन्हे चंगे कपड़े पौने सन उन्हें शेयर चे साइकल चलोना सी ते कपूर परवार्दे कार जाना सी उन्हों लगा कि आजदा दिन काफी खंगामियां पर या रहेगा वो बिस्तर तो उठिया आकडपनी सिद्धाई मेजवल गया उन्हें निम्भू चुकिया इन्हों आदेच कटेया ते अता हिसा लेकि अपने पैरांते जोर जोर नल्ब मला लगा वो इस कल दी जरूर कोशिश करेगा के कटो कट आजदे दिन उधे पैरांचो बदभून आए निम्भू दा एक बीजो दे अंगूठे ते पहली उंगल विचाले चेंबड़ेया पयासी अपने पैरांव निम्भू दा रास मलन तो बाद रामचंद अपने छोटे जैश नान कर्च गया ते जदों बार आया तो दी उत्सुकता सिखर ते पौन चुकी सी उन्हें काली-काली नल हरकतां करनिया शुरू कीतियां ते अजया करदा हुया कोई चीज चुक लंदा ते कोई शुट दंदा ते लगातार मुस्क रौणदा गया दुकान दे होर सारे करनदे कदे-कदे छुटी लेलिया करदे सन्द सिर्फ रामचंदी नहीं सी लेया करदा महाजन चुटी देन दे मामलेच बड़ा कंजूस सी पर कदे-कदे उनू वियोना दी गल मननी पैंदी सी सब नू किते न किते जान दी लोड पैंदी सी किसे थान जाना हुन दा सी ते उना दी जिन्दगियां चैसे लोक ते मौके आँदे सन जिते उना दी हाजरी जरूरी हुन दी सी कदे कोई रिष्टेदार मर जान दा सी परवार्च कोई व्याशा दी हुन दी सी पतनियान उना दे माप्यां दे करें जा शेर्च हूर थाईं छड़ना पैंदा सी या फिर बच्चे बिमार हो जान दे सन रामचन्द कोई रिष्टेदार नहीं सी, कोई परवार नहीं सी, जान लओए, कोई था नहीं सी, इसलिए उक देवी छुटी नहीanting सी मंग सकना रामचंद कदे भी गंबीर तो और ते बिमार नहीं सी होया सिर्फ एक वारी ओ बिमार होया सी जदो पिछले सालों दे गिटे नो मच गोड़ा गई सी ते महाजन ने उनू कार पेज देता सी उन्हें रामचंद गिटा देखिया सी देखिया सी तिन दिनाच ठीक हो जाएगा उन्हों दो वापस परता ही ते रामचंद परता है उन्हों बिमारी दा बहान भी नहीं सी ला सकता क्योंके महाजन नू पता सी के दुकान दा हरे एक करिंदा किते रेंदा सी उन्हों एवी आदत सी के जदों कोई करिंदा बिमारी दा बहां नाला के चुटी लवे तो ओदे कार पता करन चला जन्दा तावी रामचांदा अक्सर ये दासी नल सोचिया करदा सी के जिए चुटी लेंच सफल होवी जावे तावी की करेगा किते जाएगा एसली उन्हों लगातार हर रोजी दुकान ते जान्दा रहा पर अजदा देना लग होएगा रामचांदा जी नचन्दू केता अपने आपते जबत ना रख सकया ते गीत गौन लगा पहलाँ सिर्फ गुणगुणाया फिर उदी अवाज हलकी जी निकलनी शुरू होई ते छेती अपनी अवाज दी सिखर पे गार्या सी ये दिल ना होता बेचारा कदम ना होते आवारा जो खुब सूरत कोई अपना हम सफर होता अपनी पुराणी चिटी बनैन ते पजामा पाके ठंड दी परवाद ना कर दे हुए उन नचदा रहा ते उदी अवाज सिखर ते पौन्च गई मकान मालक ने हेठा वेड़े चो अवाज मारी रामचंद चुप हो जा रामचंद नियों बहाना किता जिमें उन्हें सुने आई नहोगे उन्हें फिर पहला नालों भी तिखी ते उच्छी अवास गौना शुरू कर देता ये दिल ना खोता रामचंद मकान मालक ची क्या कमरे दे दुझे पासे गया ते पूरे जोश नल स्टूल दे उत्तों दे छाड मारी अजया कर दे होई पारिय वाज आई ये ता सड़ी च्छात तोड़ देगा मकान मालक दी पतनी सोधा ने ची के क्या रामचंद मकान मालक ची क्या ओदा पतला जे असरीर गुसे नण कामर रामचंद चुप हो गया उन्हें होर गीत गौणा शुरू कर देता उत्तुंदले जे शीशेच अपने अक्सन वेके खुशी-खुशी मुस्कराया अपना सेरी के पासे नुचुकाया ते फिर गौण लगा तुम जाओं कहां उन्हें अपने पर छामी वाल देख दी होई पर जदों शेवकार रेया सी ता रामचंद एक नमाई पागलपन चा आगया उन्हें अचन चेत अपनी आखांच द्रड़े निश्चालेयां दे होई अपने उपरले बुल्लते वी साबण माल लेया ते फेर उन्हें अपनी मुच्छ दी वी शेवकार देते पामे पतली ज मुच्छा हन हां अनिलकुपूर दे हन पर फेरो ता अनिलकुपूर जो होया रामचंद ने शीशेच अपने चेरी वलते आनल देखिया उन्हें सोचया कि ये बहुता माड़ा भी नहीं सी पर मुच्छा तो बिनावदा चेरा ता चंगा लगणा सी जो दा नाम रामचंद ना होके विशाल जाम मेत या राहूल होंदा इदे बावजूद व अंदर खाते ही बहुत खोश सी उस्त बाद रामचंद ने लाइफ पाये दी लाल टिकी नालेशनान कीता अपने आपने आपनू चंगी तरा मलेया अपने पैरांती लगण निम्भूदा रास्तो ओदेता फिर उने तौलिये नळपना सिरीर सुखाया नमा कच्छा ते तो ती ही बनैन पाई ते नमी कपडे बाले उने बड़े माणनल अपने नमी चिट्टी कमेज अपनी काडी पतलोंदे विच दित्ती वाम तौरते जाँता पतलोंदे उत्तोंधी कुडता पाउन दासी ते या फिर पुराणिया कमीजा जिनानू कदे भी पतलून दे अंदर नई सी करदा। उन्हें एक पुराणा पर साफ स्वेटर पाया, अपने वालानू कंगी किती ते शीशेवल देख्या। उपड़ा साफ सुतरा ते चुस्त दिखाई दे रहा सी। मुच्छां दे बगयारो दा चेरा काफी द्रेड दिखाई दे रहा सी। ते गालता मननी पैणी सी के कपड़े अनाल फरक जरूर पैंदा सी। उप खुथर नहीं सी दिखाई दे रहा, उता काफी सतकार योग दिखाई दे रहा सी। उन्हों चेता नहीं आया कि इस तो पहला भी कदे उन एस तरह दा दिखाई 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 सी जने। तन वाल्द चल्दा।